तो अपन जो है दोनों आए हैं आज बात करने एक ऐसे मसले पर जो बहुत दिनों से मसला बना हुआ था, atrangi re.
हाय चकाचक चकाचक है तू।
<laughs> अब मैं माइक यमन को दे रहा हूँ, यमन सारे सवाल पूछेंगे, मैंने देखी है फिल्म तो मैं जवाब दूंगा उसके जितने दे सकता हूँ। ये एक हमारा बेसिक सा क्विक सा रिव्यू है, बाकी अगर आपको डिटेल्ड रिव्यू पढ़ना है तो आप हमारी वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हैं, और उसका वीडियो भी जब जब लगता ही होगा किसी भी मिनट तो आप जाके वीडियो भी देख सकते हैं lallantop cinema के चैनल पे, प्लस लल्लनटॉप के चैनल पे भी। तो over to Yaman.
Thank you Shwetank. पहले तो मैं बता दूं कि हर रखेंगे आपको, जैसा कि आप में से कुछ लोगों को पता भी होगा, और सिनेमा से जुड़े जो करंट टॉपिक्स हैं या हमने कोई फिल्म देखी या जिस टॉपिक पे बात होनी ज़रूरी है उस पर बात करते रहेंगे। बाकी atrangi re बड़ी फिल्म थी, हॉटस्टार पे आई है, रिलीज़ हुई है कल रात को, मतलब बारह बजे कह रहा हूँ।
हाँ।
और थिएट्रिकल रिलीज़ नहीं हुई, थोड़ा अजीब भी था क्योंकि Akshay Kumar, धनुष और Sara Ali Khan जैसे एक्टर्स थे आपके पास। खैर वो मसला नहीं है, मसला है कि फिल्म किस बारे में, क्योंकि मुझे ऊपर ऊपर से ये जो सिनॉप्सिस है फिल्म का वो ये था कि सारा की इससे शादी करवा देते हैं धनुष से, वो कौन सा पकड़ या कौन सा शादी थी वो?
हम्म। हम्म। अ, जबरिया शादी होती है वैसे टेक्निकली वही है ये, लेकिन एग्जैक्टली वो नहीं है।
अच्छा, और अच्छा, और ये जो देवी जी हैं सारा, ये एकदम मस्त बिंदास टाइप बंदी है और इसको अक्षय के कैरेक्टर से प्यार है, जादूगर है।
हम्म।
अब अक्षय के कैरेक्टर को लेके मेरे को एक डाउट था कि क्या वो काल्पनिक है या रियल है, क्योंकि एक जगह ट्रे, ट्रेलर में सीन था कि वो ट्रेन निकलती है उसके बाल तक नहीं हिलते, तो मुझे लगा कि वो हिंट कि भाई असली नहीं है शायद, वो उसका मन का वहम है या जो भी है। अब Shwetank जवाब देंगे उसका।
ऑब्जर्वेशन तुम्हारी बहुत हेवी है, तुम तो बड़े हेवी ऑब्जर्वर निकले भाई।
अरे, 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 दादा।
लेकिन वो है कि मतलब ये वाला पार्ट जो है ना, इसको बिल्कुल रिवील नहीं कर सकते, क्योंकि फिल्म का जैसे आनंद एल राय अपने कई इंटरव्यू में बोल चुके हैं कि अक्षय कैरेक्टर जो है जिसका नाम है सज्जाद अली खान, और उनकी बेटी का नाम है मतलब Sara Ali Khan, एक्ट्रेस है फिल्म की, तो सज्जाद सारा, तो थोड़ा इंटरेस्टिंग है देखने में वो तो। लेकिन इसमें ज़्यादा कैरेक्टर को ज़्यादा कर नहीं सकते, क्योंकि आनंद ने बोला था कि वो जो है उस फिल्म का सोल है, कि जो कुछ भी हो रहा है ना या जो कुछ भी घट रहा है उसके वो सेंटर है, में है। तो वो वाला मसला है कि इसलिए उसके बारे में कुछ भी नहीं बोल सकते। बाकी बात रही Sara Ali Khan की, तो Sara Ali Khan Sara Ali Khan है, जैसे वो अपने इंस्टाग्राम पे होती हैं, रील्स में होती हैं, और जैसे रियल लाइफ में होती हैं, फन लविंग बबली टाइप, वैसी है पिक्चर में भी वो।
नमस्ते दोस्तों।
शायद शायद इसीलिए उनको फिल्म में कास्ट भी किया गया है, क्योंकि वो जो रिंकू का कैरेक्टर है जो बिहार के सिवान से आती है, रिंकू सूर्यवंशी, उसमें और सारा में काफ़ी सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, कम से कम दिखती हैं, एग्जैक्टली है कि नहीं वो नहीं पता, लेकिन दिखती हैं। तो आनंद को शायद यही फैक्टर लगा होगा, तो इसलिए उनकी कास्टिंग हुई है।
और अब दूसरे फैक्टर पे आते हैं, धनुष पे।
हम्म, हम्म।
धनुष का काम वो कैसा लगा, उनका कैरेक्टर वो रांझना वाले लड़के से कितना अलग था या कितना नहीं था, क्योंकि हिंदी ऑडियंस अभी भी वहाँ से कनेक्ट करती है धनुष को, हालांकि उन्होंने असुरन, कर्णन ऐसी फिल्में कर ली हैं। तो धनुष कैसे थे फिल्म में?
धनुष का कैरेक्टर आप देखोगे ना तो बड़ा वो लगेगा कि यार मज़ा नहीं आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है। वो थोड़ा सा एक है, रांझना में वो फिल्म के हीरो थे, है ना, कि पूरी फिल्म उसी कैरेक्टर के अराउंड है, वो उसका प्रेम, उसका दिल का टूटना, ये जो भी है। लेकिन ये वाली फिल्म में ना ऐसा लगता है कि ये Sara Ali Khan की पिक्चर है सिर्फ, मतलब ये पूरी कहानी उस लड़की के आसपास घटती है। तो उसमें ये लड़के बस दोनों ही जो हैं, अक्षय का तो खैर गेस्ट अपीयरेंस में थोड़ा ज़्यादा लंबा रोल होगा, लेकिन धनुष का है ठीक ठाक रोल, लेकिन अंडर रिटर्न सा लगता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स कि यार कुछ भी हो रहा है। लेकिन फिर क्या होता है कि धनुष कुछ एक मोमेंट पे ऐसा होता है कि जहाँ वो एक ऐसी चीज़ हो रही है जिससे वो बहुत दुखी है, लेकिन वो चीज़ नहीं हो रही है इसलिए बहुत खुश है। तो वो एक टाइम पे दो दो इमोशंस को फील कर रहा है। तो जब विशु नाम है उसका, एस वेंकटेश विश्वनाथ, शॉर्ट में विशु। तो विशु जो है जब खुशी से या बहुत दुख में होता है और दुख से जब खुशी में फूटता है ना, तो ट्रांजिशन इतना सुंदर लगता है देखने में, अब हाँ, बस यही चाहिए। तो शो स्टिलर है धनुष फिल्म के।
वो तो ऐसा धनुष को देखने की जो जिज्ञासा थी वो क्या बोलते हैं ट्रेलर के जो लास्ट के सेकंड्स थे, आपको याद है जब सारा बोलती है कि हम तो शादी भी नहीं करना चाहते थे, दिल्ली जाके अलग, अब वो जो अरिजीत का गाना बजता है रेत जगासी, और जो इमोशन डिस्प्ले करते हैं धनुष, वहीं से मन हो गया था मेरा तो एटलीस्ट कि धनुष को के लिए तो ये फिल्म देखनी है।
हम्म। हाँ। हाँ।
मेरा एक सवाल अब ये था Shwetank कि अक्षय, नहीं नहीं नहीं, नहीं अब नहीं पूछेंगे, अगर ऐसा होता है तो आप वार्निंग दे दीजिएगा हमें हमें ऑडियंस को।
आप मुझे स्पॉइलर भरे सवाल मत पूछिए प्लीज।
तो मेरा अगला सवाल ये था कि आपने कहा कि अक्षय का जो रोल है वो गेस्ट अपीयरेंस से थोड़ा ज़्यादा है, अक्षय कंपेरेटिवली इन दोनों से बड़े स्टार हैं हिंदी हिंदी मेन स्ट्रीम सिनेमा में, तो तो ऐसा कहीं किसी पॉइंट पे लगा आपको कि अक्षय का कैरेक्टर या कुछ ज़्यादा लिखा गया है या फिर जहाँ ज़रूरत नहीं थी कुछ सीन्स में या ज़्यादा ऐड किया गया है या ओवर शेडो कर रहे हैं, ऐसा कुछ लगा?
हम्म। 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 अ, अक्षय का ये था कि जैसे मसला ये है कि Akshay Kumar पहले तो उनका कैरेक्टर जो है वो बिल्कुल भी रिवील नहीं कर सकते किसी बारे में। सज्जाद नाम का कैरेक्टर है, जादूगर है, ठीक है, लेकिन उसमें उनके कैरेक्टर में ना ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, बस वो मतलब उनका रोल ऐसा है जो कई लोग, कई स्टार जो हैं, सुपरस्टार जो है, मना कर चुके हैं करने के लिए, लेकिन अक्षय ने वो दिलेरी दिखाई कि वो कैरेक्टर प्ले करेंगे। उनको लगा कि ये नया टाइप है, कुछ कुछ अलग है, तो इसलिए उन्होंने चुना उसको। लेकिन उनके फिल्म में करने के लिए कुछ भी नहीं है, मतलब वाकई कुछ भी नहीं है। अब वो है कि लेकिन जो भी सीन्स हैं, जो भी मौके हैं उनके पास, उनमें भी जो Akshay Kumar जो सुपरस्टार है ना, वो इतना हावी हो जाता है ना कि Akshay Kumar एक्टर कहीं इधर दिखता ही नहीं है। मतलब वो पूरा सुपरस्टार का ऑरा जो है ना, वो वो सब खा जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए धनुष आपको फिल्म के किसी भी सीन में वो आदमी वो कैरी ही नहीं करता है अपने अराउंड।
हाँ।
उनका जो कॉमन, जो क्या बोलते हैं, बॉय नेक्स्ट डोर वाली इमेज जो है वो दिखती है आपको स्क्रीन पे, आप तुरंत रिलेट कर लेते हो। अक्षय के साथ आप नहीं कर पाते।
हम्म, वो लार्जर देन लाइफ लगते हैं।
हाँ, उनके साथ वो हो गया है।
हाँ।
दूसरी चीज़ ये है कि इस बार मतलब चलिए छोड़िए इस वाली बात को रहने देते हैं, ये स्पॉइलर भरा है।
रेणु सुतार जी पूछ रहे हैं कि धनुष के लिए फिल्म देखें या नहीं।
आप ये अगर फिल्म देखना चाहते हैं तो सिर्फ धनुष के लिए ही देखिए।
अच्छा, सारा भी मतलब डिसअपॉइंट करती हैं।
डिसअपॉइंट नहीं कहेंगे, लेकिन अभी क्या हुआ था कि कॉफ़ी शॉर्ट्स करके इन्होंने एक प्रमोशनल एपिसोड किया था कॉफ़ी विद करण का।
हम्म।
तो इसमें धनुष से पूछा गया कि मतलब आप लोग इतने सीजन्ड एक्टर्स हैं, उनके आसपास सारा कैसी लगी या कैसा परफॉर्म किया ये वो। धनुष ने बताया कि सारा के पास ना मतलब वो है कि सारा को अभी बहुत सीखना है, लेकिन उनके पास वो भूख है कि वो सीखना चाहती हैं। और उन्होंने ये भी कहा था कि फिल्म में आप उनको देख के सरप्राइज होंगे। धनुष के लिए शायद पहला एक्सपीरियंस होगा, वो सरप्राइज हुए। हमने देखा है वैसे सारा को हम रेगुलर भी वैसे ही देखते रहते हैं, सरप्राइजिंग नहीं कहेंगे, लेकिन अब वो होता है कि आप बहुत हाई पे भी नहीं जाते हो। हाँ ठीक है, अच्छा है।
तो और ये तो जैसे एक्टर्स की बात हो गई, और आनंद एल राय ने इससे पहले अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ज़ीरो बनाई थी, ज़ीरो जो आई थी शाहरुख वाली, जिसको लेके भी काफ़ी मिक्स्ड रिव्यूज़ आए थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
कुछ ने बोला कि सही एक्सपेरिमेंटल फिल्म है, मेन स्ट्रीम में मिलती नहीं ऐसी फिल्में, और एक ब्रेव अटेम्प्ट है, हिम्मत की है फिल्म के। बाकी जनता ने फिल्म को सिरे से नकार दिया था कि क्या कुछ भी बना रहे हो, शाहरुख कुछ भी कर रहा है। इस फिल्म के साथ ऐसा कुछ सीन है कि एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की है उन्होंने राइटिंग के साथ या डायरेक्शन के साथ, या फिर ऐसा कुछ लगाओ, या एक तय पैटर्न पे चलती है फिल्म?
ये मतलब मुझे ये फिल्म देख के बहुत ही ज़ोर से लगा ऐसा मुझे कि अ, पहले आनंद एल राय जो है एक्टर्स के साथ काम करते थे ना, एक्टर्स हैं आपके, मतलब वो बहुत बड़े स्टार नहीं है, वो अपना ऑन्टोराज लेके नहीं घूमते हैं, दिस दिस दिस.
हम्म।
तो एक्टर्स के साथ काम करते थे तो उनके पास बड़ी छूट होती थी कि आप कुछ भी बना सकते हो। वो बिल्कुल बुनियादी ज़मीन से जुड़ी हुई स्टोरीज बना रहे हैं और बिल्कुल डीप जो अपने एरिया में बिल्कुल रूटेड हैं। लेकिन क्या होता है कि जब स्टार्स आ जाते हैं ना, सुपरस्टार्स आ जाते हैं, तो प्रेशर होने लगता है, प्रेशर बढ़ जाता है कि अब एक तो है कि आपके साथ काम कर रहे हैं तो आपको लगता है कि मैं कुछ अलग कर दूं, मैं कुछ नया कर दूं, मैं कुछ क्रेजी कर दूं। तो मुझे लगता है कि आनंद ने जो है वहाँ पे जीरो में भी वही गवर्नमेंट किया है ना, थोड़े एम्बिशियस बड़ी पिक्चर बनाना चाहते थे, वो पिक्चर बनाना चाहते हैं और अलग बनाना चाहते हैं कि ये ठीक है कि आप किसी सुपरस्टार की वजह से कोई फिल्म मत डिजाइन करो, आप वो बनाओ जो आप बनाना चाहते हो और आप उसी के लिए जाने जाते हो।
जी।
आपका वो यूएसपी है कि आप बिल्कुल वो कहानी बताते हो, इमोशनली, इमोशन में ऐसे डूबी हुई सी, जब ज़मीन से जुड़ी हुई कहानी, वही आपकी यूएसपी है। आप उस इसी वजह से आपके साथ सुपरस्टार्स काम कर रहे हैं, क्योंकि आप में वो काबिलियत है वो कन्वे करने की जो बाकी लोग नहीं कर पाते हैं। तो आपको ये नहीं कि हमारा मतलब ये भी नहीं है बिल्कुल भी कि आप एक्सपेरिमेंट ना करें या कुछ अलग कुछ नया करने की कोशिश ना करें, करें, लेकिन उसकी मतलब अपनी सिनेमैटिक सेंसिबिलिटी है जो आपकी या जो आपकी यूएसपी है उसको बिल्कुल छोड़ नहीं देना है।
हम्म।
बहुत ज़्यादा लंबा हो गया, ठीक है।
नहीं, इतना चलता है। आपका पॉइंट बिल्कुल सही था, जायज़ था। और बाकी Shwetank ने atrangi re का रिव्यू भी किया है। डिटेल्ड रिव्यू अगर आपको पढ़ना है तो हमारी वेबसाइट पे जाइए, लल्लनटॉप डॉट कॉम पे, दी लल्लनटॉप डॉट कॉम पे, सॉरी। और कुछ ही देर में उसका वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा lallantop cinema के यूट्यूब चैनल पे और लल्लनटॉप मेन चैनल पे भी। अगर, अगर, अगर एक चीज़ पॉइंट आउट कर दूँ, अगर आपने अब तक lallantop cinema को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों इंतज़ार कर रहे हो यार, कर लो। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे हमें फॉलो करो, अपडेट्स आते रहेंगे ऐसे। बाकी एक अगर एक वर्ड में मुझे समराइज करना हो ये पूरा, तो Shwetank, वीकेंड कल से शुरू है लोगों का, देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए atrangi re?
हम्म। या मतलब हम किसी को सलाह नहीं दे सकते हैं कि आप कोई पिक्चर मत देखिए।